So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी और banknifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, यहाँ से आगे मार्केट का क्या मूवमेंट हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पर निफ्टी और banknifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ। निफ्टी और banknifty का नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए क्या मूवमेंट हो सकता है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, इंपॉर्टेंट चार्ट्स यहाँ पर मैं शेयर करती हूँ और ये सारी बातें आपको यहाँ पर इस चैनल के ऊपर मिल जाएंगी। इसके साथ साथ मैं स्टॉक्स के ऊपर भी वीडियोस अपलोड कर देती हूँ। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो banknifty के एनालिसिस के साथ। तो banknifty की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है? फिर से एक बारी निफ्टी बैंक ने जो है वो 41,500 अटेम्प्ट तो किया, लेकिन उसके ऊपर सस्टेन नहीं हो पाया और एक इनडिसिसिव फॉर्मेशन हुआ है। एक बेरिश कैंडल डेली चार्ट के ऊपर आज फॉर्म करता हुआ निफ्टी बैंक हमें दिखाई दे रहा है। और अभी यहाँ से आगे की बात करें तो देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 सेशंस, ये जो कंसोलिडेशन है ये 9 सेशंस का है, यानी कि इसके बाद में जो ब्रेकआउट मिलेगा उसके लिए हमें तैयार रहना होगा, क्योंकि वो ब्रेकआउट बहुत बढ़िया रहेगा। अगर अपसाइड के लिए ब्रेकआउट मिलता है तो 42,000 और 42,000 के ऊपर एक सेशन में निफ्टी बैंक हमें जाता हुआ दिखाई देगा। और अगर वो ब्रेकआउट डाउन साइड के लिए मिलता है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा हुआ है कि 40,700 और 800, ये निफ्टी बैंक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और जब तक इस सपोर्ट के ऊपर है 42,000 के चांसेस है। लेकिन अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो कहाँ तक गिर सकता है? 39,800 और 40,000 के लेवल्स तक निफ्टी बैंक हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये दो पॉसिबिलिटीज के लिए हमें तैयार रहना होगा। अभी अगर फिलहाल देखें, आज की बात करें तो आज अच्छे खासे स्विंग्स हमें देखने को मिल रहे थे, लेकिन बहुत ज़्यादा वो कंफ्यूजिंग थे और ट्रैप भी बहुत ज़्यादा था।
banknifty में अगर बात करें तो बहुत सारे लोग मॉर्निंग में बुलिश चल रहे थे, लेकिन अगर आप चेक करोगे मेरे पब्लिक telegram channel के ऊपर, ये मेरा ऑफिशियल पब्लिक telegram channel है जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, यहाँ पर ज्वाइन करना मत भूलिएगा क्योंकि लाइव मार्केट में यहाँ पर आपको बहुत सारी अपडेट्स जो है वो मिलती रहती है। तो देख सकते हैं आप, ये जो फर्स्ट ट्रेड होता है ये मैं प्रीमियम ग्रुप का जो होता है वो मैं यहाँ पर भी अपडेट कर देती हूँ आपके नॉलेज के लिए, ताकि आपको भी समझ में आ सके कि प्रीमियम ग्रुप के अंदर काम कैसे होता है। तो 41,200 PE 300 above का हमने यहाँ पर ट्रेड लिया था, जिसने कहाँ पर हाई किया है ये आप देख सकते हो। विद इन 10 मिनट्स 330 तक गया था। उसके बाद में मैंने एक मैसेज भी डाला था कि everybody is bullish in this market but we gave PE trade, और हमने यहाँ पर पीई ट्रेड लिया था। और आप फिर बाद में भी चेक कर सकते हो जो तेजी थी वो सिर्फ ट्रैप था, क्योंकि उसके ऊपर सस्टेन नहीं हुआ Nifty bank. Most of the time Nifty bank हमें 41,080, 41,100 के तरफ ही दिखाई दिया। और अभी भी अगर क्लोजिंग देखें तो 380 से नीचे की क्लोजिंग मिल चुकी है और आप देख सकते हो कि हमारा ट्रेड कितना बड़ा प्रॉफिटेबल रहा है। सो अगर आप भी चाहते हैं प्रीमियम ग्रुप के अंदर ज्वाइन होना तो आपको पहले तो इस पब्लिक telegram channel को फॉलो करना होगा। यहाँ पर आपको पेमेंट्स के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसके साथ साथ आपको क्या करना है प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए, ये सारी बातें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो देखिए, प्रीमियम ग्रुप के लिए चार्जेस है 4000 रुपीज़ पर मंथ और उसके लिए आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर मिलेंगी। आपको एक QR code मिलेगा, आपको एक व्हाट्सएप नंबर मिलेगा जहाँ पर आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजना है। सो I hope कि आपको समझ में आ चुका है। अभी अगर हम लोग देखें bank nifty का नेक्स्ट मूवमेंट, तो देखिए निफ्टी बैंक के लिए 41,380 के अबाव सस्टेन होना इम्पोर्टेंट है। अगर 41,380 निफ्टी बैंक सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से 41,840 के तरफ नेक्स्ट मूवमेंट निफ्टी बैंक का हमें दिखाई देगा। डाउन साइड की बात करें तो देखिए, अगर फिर से निफ्टी बैंक ने 41,050 के तरफ अपना मूवमेंट दिखाया तो आप तैयार हो जाइए, क्योंकि 41,050 के टूटने के चांसेस फिर बने हुए हैं अगर एक बार फिर से इस लेवल के तरफ निफ्टी बैंक बढ़ता है तो। वही अभी अगर ऑप्शन चेन डेटा देखें निफ्टी बैंक का, तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट है वो 1,15,000 का है, जो कि 41,500 के ऊपर है, और जो हाईएस्ट कॉल राइटिंग है वो भी इसी लेवल के ऊपर है। तो जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि 41,500 निफ्टी बैंक के लिए मेजर रेजिस्टेंस बन रहा है।
तो कितने बार ट्राई किया? 9 बार। तो अब यहाँ पर अगर ब्रेक होता है 41,500 600 तो एक फास्ट रैली 300-400 पॉइंट्स की हम लोग देख सकते हैं निफ्टी बैंक के अंदर। वही डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में उतना बढ़िया सपोर्ट नहीं दिख रहा है, जिस वजह से अपसाइड के लिए एक सस्टेनेबल मूव जो है वो निफ्टी बैंक नहीं दे पा रहा है। अभी देखिए सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 76,000 का है, जो कि है 41,000 के ऊपर, जो कि कभी भी टूट सकता है। जैसे कि मैंने आपको चार्ट के ऊपर कहा, अगर फिर से एक बार निफ्टी बैंक 41,100 41,000 के जोन में आता है तो यहाँ से ये लेवल्स फिर टूटने के चांसेस 100% बने हुए ही है। सो ये ध्यान में रखिएगा। अभी फिलहाल अगर देखें तो पुट राइटिंग 31,000 की है, वो भी इतनी खास नहीं है। 31,000 की पुट राइटिंग हुई है 41,000 के ऊपर। अगर यहाँ पर कुछ बिल्डअप होता है तो कुछ चांसेस है निफ्टी बैंक के 41,500 ब्रेक करने के। सो निफ्टी बैंक के लिए अभी चार्ट के ऊपर से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए निफ्टी बैंक के लिए जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो मैंने आपको बता दिया है। अगर ये पार हो जाता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली 41,750 एंड 41,910 तक हमें देखने को मिल सकती है। फिर ये अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस का काम करेंगे। डाउन साइड की बात करें तो डाउन साइड के लिए फर्स्ट सपोर्ट रहेगा 41,150। अगर ये ब्रेक हुआ तो एक पैनिक सेलिंग होगी और यहाँ से फिर निफ्टी बैंक हमें 40,850 तक भी गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर गिरावट नहीं रुकती है तो 40,610 तक के भी चांसेस निफ्टी बैंक के बने हुए हैं। सो ये निफ्टी बैंक के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे। सो अभी अगर डेली चार्ट के ऊपर देखें तो दो ही सिर्फ कैंडल्स जो है वो पॉजिटिव है, बाकी सारी कैंडल्स निगेटिव चल रही है। और यहाँ से मार्केट जो है वो हमें थोड़ा और ज़्यादा स्विंग्स देता हुआ दिखाई देगा आगे के सेशंस में भी। जैसे कि आज हमें वोलेटिलिटी हाई दिखाई दी थी, आगे भी ऐसी ही वोलेटिलिटी कुछ दिनों के लिए हमें देखने को मिल सकती है, तो उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा। और जो बिगिनर्स है, जो ज़्यादा क्वांटिटीज़ में ट्रेड नहीं करते, जो सेफ ट्रेड करते हैं, वो इस मार्केट से अवॉइड करिए या फिर थोड़ा कम प्रॉफिट बुक करके निकल जाइए ताकि आपका बिग लॉस है वो बच सके, क्योंकि ऐसे मार्केट में काम करना आपके लिए आसान नहीं होगा। जो बिग प्लेयर्स होते हैं, जिनको पता होता है कि ये स्विंग्स का कैसे फ़ायदा लेना है, वही इस मार्केट के अंदर काम कर सकते हैं, क्योंकि क्विक प्रॉफिट बुक करना होता है। आप यहाँ पर टारगेट्स लगाकर छोड़ नहीं सकते, मार्केट कहीं से भी रिटर्न आ सकता है। सो इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा।
अभी अगर हम लोग nifty 50 की बात करें तो निफ्टी की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है, तो निफ्टी बहुत बढ़िया चल रहा है। banknifty से तो निफ्टी काफ़ी बढ़िया चल रहा है। और क्लोजिंग की बात करें तो 18,117 के ऊपर क्लोजिंग मिली है। मैंने आपसे कहा था ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो 18,200 और 300 की तरफ निफ्टी हमें बढ़ता हुआ दिखाई देगा। सिर्फ 4 सेशन का कंसोलिडेशन और चौथे टाइम में निफ्टी ने ये लेवल तोड़ दिया और यहाँ पर एक अच्छी कैंडल बनाई और फिर जाकर 18,200 का लेवल हमें टच करता हुआ दिखाई दिया। अभी भी अगर देखें तो 2 दिन से अच्छी खासी कैंडल्स बन रही हैं और तेजी भी बढ़िया दिख रही है, लेकिन फिलहाल 18,200 ये निफ्टी के लिए एक हडल है और ये जब तक पार नहीं होता है अपसाइड की बात नहीं करेंगे। निफ्टी के लिए अगर हम लोग इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो फर्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट 18,050 का लेवल रहेगा और अगर ये ब्रेक होता है तो 17,910 का इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। जब तक 17,910 होल्ड है, निफ्टी के 18,300 और 400 की तरफ जाने के चांसेस बने हुए हैं। लेकिन अगर ये ब्रेक होता है यहाँ से निफ्टी हमें डाउन साइड के लिए 17,700 और 600 के तरफ गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो कि मैंने आपसे बताया है 18,180 और 18,230, ये जोन पूरा निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस बन सकता है। अगर इस जोन के ऊपर एक कैंडल बन जाती है तो यहाँ से एक अच्छी रैली 18,300 एंड 400 की तरफ आती हुई हमें दिखाई देगी nifty 50 के अंदर। फिलहाल निफ्टी ने एक अच्छी खासी पॉजिटिव कैंडल फॉर्म की हुई है और आगे की अगर बात करें तो जैसे कि मैंने कहा है अगर 18,200 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो एक अच्छी रैली हमें धीरे धीरे करके 18,300 400 की तरफ दिखाई देगी। और अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 18,200 होल्ड रहता है तो 18,600 के चांसेस 2 से 3 सेशंस के अंदर nifty 50 के बने हुए हैं। सो निफ्टी बैंक से बढ़िया चल रहा है और इस वजह से निफ्टी बैंक भी ज़्यादा गिर नहीं रहा है। लेकिन अगर निफ्टी गिरता है 18,200 के पास आकर तो यहाँ से banknifty भी डाउन साइड के लिए गिरेगा। तो इसके लिए थोड़ा आप सावधान रहिएगा और जो लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क करिएगा। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.